अब आगे बढ़ते हैं फ़ाइल हैंडलिंग में। फ़ाइल हैंडलिंग में हमारे पास चार पांच कमांड्स हैं जो आपको ध्यान देना चाहिए। एक ओपन, एक क्लोज, एक रीड, एक राइट, और रीड और राइट के अंदर की ओपनिंग के अंदर की कंडीशंस। कंडीशंस मतलब कि ओपन करना चाहते हैं किसी फाइल को तो किस लिए करना चाहते हैं, रीड करने के लिए, राइट करने के लिए, अपेंड करने के लिए। मैं लिख रहा हूँ, है ना, रीड करने के लिए आर, राइट करने के लिए डब्ल्यू, अपेंड करने के लिए ए। अच्छा, कोई दोनों ऑपरेशन करनी है, रीड और राइट करनी है, है ना, तो W plus, plus is for read and write both. So close is for closing that file. जब तक क्लोज नहीं करोगे डेटा राइट नहीं होगा। जैसे आपने नोटिस किया होगा, आप किसी फाइल में लिखते हो और उस फाइल को क्लोज करते टाइम सेव करना भूल जाते हो तो डेटा सेव नहीं होता है, ठीक है ना। तो close is very important. Read is to read the data, write is to write the data. ये चार कमांड हम लोगों को यूज़ करनी है, ठीक है, फाइल हैंडलिंग करने के लिए। तो file handling is nothing but the but the handles of your handles of your data, right, available in specific file format, right. So basic file format सबसे पहले हम लोगों का जब बना था that was text file, T X T. उसके बाद फिर वर्ड फॉर्मेट, एक्सेल फॉर्मेट, दुनिया भर के फॉर्मेट्स बन गए, P D F format, P N G format, J P G format, right, और सी डी आर फॉर्मेट, है ना। तो सबसे पहले टेक्स्ट फॉर्मेट था। उस टेक्स्ट, टेक्स्ट को, क्योंकि टेक्स्ट क्या फॉर्मेट है, ये बिल्कुल प्लेन टेक्स्ट होता है, इसके अंदर कुछ होता नहीं है। ये प्लेन टेक्स्ट अगर मैं यहाँ लिखता हूँ हाई, तो ये बिल्कुल प्लेन टेक्स्ट है, इस, इस, इसके अंदर कोई इनकोडिंग नहीं है, इसके अंदर कोई यू नो इंक्रिप्शन नहीं है। एक सेकेंड, कोई इंक्रिप्शन नहीं है। तो सबसे बड़ी बात इसके साथ फ़ायदा क्या है कि आप इसको प्लेन टेक्स्ट को कभी भी रीड कभी भी राइट कर सकते हो, ठीक। तो एक बार इसको डिलीट कर देते हैं। तो अपन पहले क्या करते हैं, ओपन का यूज़ करते हैं। अब हम हैं कहाँ पे, ओ एस डॉट, ये ध्यान देने की ज़रूरत है आपको बनाना कहाँ पे है कोई डेटा को, गेट सी डब्ल्यू डी। आपको पता होना चाहिए आप कहाँ पे हो, A B C D folder के अंदर हो, इसके अंदर है ना, ये खुला हुआ है। तो अब जो भी आप चीज़ क्रिएट करोगे वो सारी होने वाली है इस फोल्डर के अंदर, ठीक। सो नया फाइल बनाने के लिए ओपन, अगर कोई फाइल ऑलरेडी है तो वो उसको ओपन कर देगा, अगर नहीं है तो उसको पहले बना देगा। तो मैंने बनाया A B C dot T X T, text is notepad file, ठीक है। एफ इज इक्वल टू, मैंने एक वेरिएबल लिया फाइल ओपन करने के लिए, कॉमा, और मैं इसको केवल राइट फॉर्मेट में ओपन करना चाहता हूँ। अगर आप आर करोगे तो कोई फाइल अवेलेबल होगी नहीं, तो ए बी सी फाइल बन गई जिसके अंदर कुछ भी डेटा अवेलेबल नहीं है अभी, ठीक है। अभी तक क्लियर है क्या ओपन कमांड का मीनिंग?
Yes.
Open command क्या करती है? अगर कोई फ़ाइल है तो उसको ओपन करेगी। जैसे मैं वापस से अगर इस कमांड को यूज़ करता हूँ जो ऑलरेडी ओपन है, तो इसने दूसरी फाइल नहीं बनाई क्योंकि एबीसी नाम की फाइल ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, इस लोकेशन पे एग्जिस्ट करती है, ठीक। सो एफ डॉट, अब ये डेट हमने फाइल ओपन की है फाइल राइट करने के फॉर्मेट में। अगर मैं फाइल डॉट रीड करूँगा तो ये रीड नहीं होने वाले क्योंकि ये रीड का काम ही नहीं करने वाली है, ठीक है ना। तो F dot write, W R I T with in bracket, आप जो भी राइट करना चाहते हो प्लेन टेक्स्ट में डायरेक्ट आप राइट कर सकते हो। आपने लिखा hello hi everyone how is this evening, वैसे मैं पूछ भी रहा हूँ, एंटर। तो ये जब भी आप कुछ लिखते हो उसका रिटर्न, ये, ये फंक, ये फंक्शन रिटर्न करता है कि टोटल नंबर ऑफ लेटर्स कितने राइट किया आपने उस फाइल के अंदर, and those are forty. Cool cool. अच्छा एक और कमांड है यहाँ, मोड है ना, मोड, मोड जैसे काम आएगी तो बताऊंगा। सपोज करो एफ डॉट मोड निकालना है आपको, है ना, ये मोड बताएगा कि किस मोड में ये फाइल ओपन हुई है, राइट मोड में, रीड मोड में, अपेंड मोड में, what ever, ठीक है ना। कोई दिक्कत है किसी को? नहीं? एनीबडी, एनी प्रॉब्लम? अभिषेक वो गायब है, ऑनलाइन करके गायब हो गया है। किशन
Yes sir.
कोई प्रॉब्लम?
No sir.
अच्छा मैंने फाइल राइट तो कर दी है, मैंने फाइल राइट तो कर दी, डेटा राइट तो कर दी है। एक बार जाके चेक करते हैं कि राइट हुआ कि नहीं हुआ। इस फाइल में कुछ भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमने अभी तक क्लोज फंक्शन यूज़ नहीं किया है। तो एफ डॉट क्लोज, तो ये जो, जो भी ओपन वाली कमांड है तो वो डायरेक्टली काम में आती है, बाकी क्लोज फाइल के साथ में काम आती है। File dot close, file dot write, वो वेरिएबल जिसके अंदर फाइल अवेलेबल है, file dot write, file dot read and file dot mode, ठीक। सो मैंने क्लोज एंटर किया। अब देखो आप इसके अंदर चेक करना, जो भी हमने लिखा था वो चीज़ अवेलेबल है, ठीक है क्या। अब जो भी अवेलेबल है अब हमें उसको रीड करना है, सारा डेटा जितना भी है, हमें मतलब नहीं कितना डेटा है, कितनी लाइन है, कितने पैराग्राफ्स हैं, हमें टोटल डेटा रीड करना है। तो मैं अभी एफ डॉट रीड नहीं कर सकता क्योंकि अभी तो एफ राइटिंग फॉर्मेट में ही अवेलेबल है, ठीक है, मैं रीड नहीं कर सकता अभी भी। एफ डॉट राइट भी नहीं कर सकता, एफ डॉट राइट भी नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि हम क्लोज कर चुके हैं उसको। तो एफ डॉट पहले ओपन करना, sorry F is equal to वापस से ओपन करना पड़ेगा उस फाइल को।
मैंने A B C dot text को ओपन कर लिया। इस बार मैंने ओपन किया, सपोज करो रीड फॉर्मेट में, एफ डॉट राइट करता हूँ तब भी पॉसिबल नहीं है। एफ डॉट रीड और या एफ डॉट मोड देखते हैं पहले, F dot mode write, read mode है। हम ये भी कर सकते हैं if F dot mode is equal to equal to R, अगर ये रीड मोड में है तभी रीड करे। एफ डॉट रीड जो भी फाइल है उसका टोटल डेटा रीड हो और आर में आ जाए, ठीक, जो भी आर में आया हो वो प्रिंट हो जाए और एंटर। आया समझ में? सो किसी डेट, किसी फाइल के अंदर डेटा डालना, किसी फाइल से डेटा रीड करना, ये दोनों पॉसिबल हैं, बट हमें पता होना चाहिए कि, अ, फाइल कैसे ओपन करनी है और ओपन करी है, कुछ डेटा राइट किया है तो उससे पहले क्लोज करना है। ये मैंडेटरी रूल्स हो गए। एक और चीज़ है, अब सपोज करो यही फाइल है जिसके अंदर कोई एग्जिस्टिंग डेटा पड़ा हुआ है। अब मैं वापस से उसी फाइल को ओपन करता हूँ राइट फॉर्मेट में। I F is equal to open within bracket A B C dot T X T write format में, ठीक है। F dot W R I T E write, मैंने बस इस बार लिखा हेलो, या हेलो की जगह लिख देते हैं कुछ और टेक्स्ट जो ऑलरेडी ना हो वहाँ पे, टेकी नेस्ट, ठीक, एंटर। दस लेटर का है ये, चेक करके देखते हैं, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। ओपन हुई तो पहला डेटा डिलीट हो गया, और अब एफ डॉट क्लोज किया तो डेटा राइट हुआ। अब इसमें प्रॉब्लम है, अगर आप जितनी बार भी डब्ल्यू को यूज़ करोगे, ओनली डब्ल्यू को यूज़ करोगे, तो इससे इससे प्रॉब्लम ये होने वाली है कि जितनी भी एग्जिस्टिंग फाइल का डेटा था वो सारा डिलीट हो जाएगा और नया डेटा हर बार राइट होगा। अगर इस क्लोजिंग क्लोज करने वाली कमांड से पहले पहले आपने F dot write, F dot write, F dot write thousand time लिखा है, तो जो भी लिखा होगा वो सब कुछ सेव होगा, लेकिन पहला डेटा अगर कोई एग्जिस्टिंग था तो वो सारा डिलीट हो जाएगा। अगर आपने क्लोज कर दी फाइल, फिर से ओपन करके फिर से फिर से राइट करना स्टार्ट किया तो पहला वाला फिर से डिलीट हो जाएगा। कुछ आ रहा है समझ में? हाँ कि ना? यस और नो?
हाँ यस सर।
ओके अच्छा, तो अगर मैं इस बार इस फाइल को क्लोज कर देते हैं, इस बार मैं क्या करता हूँ, F is equal to open within bracket A B C dot text, इस बार मैं डब्ल्यू प्लस करता हूँ ना, सो एफ डॉट रीड ये भी काम कर रहा है, एफ डॉट रीड भी काम कर रहा है और एफ डॉट राइट भी काम कर रहा है, करेगा ना। रीड करने पे ब्लैंक क्यों आया? क्योंकि जैसे ये फाइल ओपन फिर से की होगी वो वापस से ब्लैंक हो गया होगा, ठीक है ना। आपको आपने नोटिस किया होगा शायद पहले हम लोगों ने टेकीनेस लिखा था तो टेकीनेस आना चाहिए था, क्योंकि हमने वापस से ओपन की तो वापस से ब्लैंक हो गया। अब मैं जो भी नया कुछ डेटा राइट कर रहा हूँ राइट कर दिया, वापस से रीड करता हूँ तो ब्लैंक आने वाला, क्योंकि अभी राइट हुआ नहीं है। आ रहा है समझ में? राइट कब होगा? जब हम लोग क्लोज कर देंगे, ठीक है। अब मैंने क्लोज किया, उसके बाद रीड करने का कोई फ़ायदा नहीं, एफ डॉट कोई रीड करने का फ़ायदा नहीं क्योंकि फाइल ओपन नहीं है अभी, क्लोज हो चुकी है। आ रहा है समझ में? तो यानी कि W W plus has a specific meaning for read and write, but बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है इससे, ठीक है।
Yes sir.
इसके बाद एक और ऑपरेशन देखते हैं, F is equal to open, शायद ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए ना, A B C dot T X T और इस बार ए है ना, ए फॉर अपेंड। अब इस बार कुछ लिखा भी हुआ है इसके अंदर, इसमें लिखा हुआ है J S D K something something, and अब मैं अपेंड करने वाला हूँ तो राइट करने वाला हूँ। अपेंड मतलब हमेशा राइट करना होता है, रीड रीड करने के लिए काम करेगा क्या है देखते हैं एक बार, है ना। It doesn't support. अगर मैं ए प्लस लिखता तो ये रीड भी करता और राइट भी कर पाता, ठीक है। तो F dot W R I T E within bracket मैंने लिखा हाई एवरीवन, ठीक, एंटर, और F dot close enter. So इस बार क्या होने वाला है, जो पहले था उससे कोई छिड़खानी नहीं हुई और नया डेटा और राइट हो गया। आ रहा है कुछ समझ में? बता दो भाई।
Yes.
Simran?
Yes sir.
Okay, तो अगर हम फाइनल कॉल लेके चलते हैं, final call is equal to F is equal to final call हमारी ओपन के लिए सबसे बेहतरीन कमांड कि भैया फाइल को ओपन करो A B C dot text और उसको ए प्लस में लेके चल लो। ए प्लस का मतलब है रीड भी हो सकता है और अपेंड भी हो सकता है, ठीक। सो एफ डॉट रीड जो भी पड़ा हुआ था वो रीड कर लोगे आप। ये ऑलरेडी ओपन है, गॉड, एक बार वापस से चेक करते हैं।
इसको वापस से ओपन करके देखते हैं, इसमें पड़ा हुआ डेटा है बट कुछ आया नहीं है। चलो पहले राइट करते हैं फिर एक बार और। W dot write within bracket enter and f dot close. तो एवरीवन भी आया, जो नया डेटा था वो भी राइट हो गया लेकिन रीड नहीं हुआ। अब फाइल को रखते हैं, वापस से एक बार और चेक कर लेते हैं। F is equal to open but now same file A B C dot T X T, और इस बार आर चेक करते हैं, F dot read. Okay, so R से तो ये फ़र्क पड़ ही रहा है कि भाई हम लोग सारा डेटा रीड कर पा रहे हैं, एंड जो भी डेटा है वो रीड किया हुआ किसी फाइल, फाइल फॉर्मेट में किसी वेरिएबल में रखते हैं। Q is equal to this, type of Q is always an string, right. अगर स्ट्रिंग है तो हम इसको सेपरेट भी कर सकते हैं, हम लोग इसको स्प्लिट कर सकते हैं, हम क्यू को एक रेंज में भी एक्सेस कर सकते हैं। अगर मुझे केवल फाइव तक का डेटा चाहिए, अरे यार क्यू का टाइप क्यू से गायब हो गया data, F dot I think is gone. Wow, wait, oh my god, this f dot read will read the entire data once and again and again it will, if you will use it, it will go afterwards, afterward this, right? So it won't check anything whatever you know after this particular statement is coming up. तो कुछ भी available नहीं है, तो बार बार read को use करने का कोई फ़ायदा नहीं है। These two statement must be used together, right? Understood क्या जो मैंने बोला भी समझ में आया?
हाँ यस सर हम्म।
अच्छा, मैं इसको वापस से किसी स्टोर कर लेता हूँ डेटा को किसी वेरिएबल में और चेक करते हैं क्यू क्या है। क्यू ये है फाइनली, अब कोई दिक्कत नहीं है। क्यू ऑफ फाइव, ठीक है क्या? F dot read, F dot read, F dot read जितनी बार यूज़ करोगे वो उस फाइल के डेटा को जब जहाँ तक रीड हो चुका था उसके बाद रीड करना स्टार्ट करेगा। प्रॉब्लम ये है कि जब रीड हो चुका पूरा डेटा एक साथ एक ही बार में, तो उसके बाद कुछ राइट तो किया नहीं हमने, तो सब कुछ ब्लैंक आने वाला है, तो ये बार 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 रीड करने का कोई फ़ायदा नहीं है। रीड लाइन भी एक कमांड है वैसे, राइट लाइन भी एक कमांड है, बट उसकी कोई ज़रूरत नहीं है हम लोगों को यूज़ करने की, क्योंकि रीड से ऑटोमेटिकली सारा डेटा यूज़ हो जाएगा और हमें, आ, हमें स्ट्रिंग पे ऑपरेशंस परफॉर्म करना आता है। ठीक है क्या?
हम्म यस सर ओके।
हम्म। तो एक काम करते हैं, एक टास्क लेते हैं जो फ़ाइल हैंडलिंग पे बेस्ड हो और जो हमने ये ओ एस लाइब्रेरी ये सब कुछ पढ़ा है, इन इन सबको यूज़ करते आए है ना। तो मैं एक असाइनमेंट बनाता हूँ, मैं आप लोगों को before nine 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 thirty के बीच में भेजता हूँ और गिव your try. कल वापस से क्लास सुबह ही दस बजे रखेंगे अपन, ठीक है। होपफुली सुबह दिक्कत ना हो जैसे आज आई, आज हुई थी, बार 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 मीटिंग ज्वाइन नहीं हो पा रही थी, ठीक है। फाइल हैंडलिंग समझ में आई क्या?
Yes sir.
मैं इनडायरेक्टली आपको बता देता हूँ मैं क्या देना चाहता हूँ, थोड़ा और इसको पॉइंट वाइज एलाबोरेट कर दूंगा। मैं चाहता हूँ कि जो भी हम लोगों ने वोटिंग मशीन बनाई है या डॉक्टर वाला ये प्रोग्राम बनाना था, इस पूरी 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 इन्फॉर्मेशन को मैं चाहता हूँ स्टोर भी कर लें अपन, इसको पूरे को स्टोर भी कर लें अपन, है ना।
Yes sir.
मान लो आ, मैं एक चैटिंग चैटिंग एप्लीकेशन बनाता हूँ, हालांकि चैटिंग एप्लीकेशन नहीं है, वो एक छोटा सा छोटा सा ट्राई है चैटिंग एप्लीकेशन बनाने के लिए, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं बोलता हूँ यूज़र इनपुट लें, यूज़र इनपुट लिया, u is equal to input enter your question, है ना। ये बिल्कुल बेसिक बच्चों वाली चीज़ें है। एंटर your question, जो भी आप क्वेश्चन पूछोगे उसका आंसर इसके पास है। तो ये प्री डिफाइंड ऑलरेडी आपने आ, सारे क्वेश्चन जितने भी पूछ सकते हो, टेन ट्वेंटी क्वेश्चंस के आंसर ऑलरेडी लिखे हुए हैं। आप किसी आ, किसी मेडिसिन के बारे में पूछ सकते हो, किसी सिम्टम के बारे में पूछ सकते हो, मे बी आप कॉलेज की इन्फॉर्मेशन के बारे में पूछ सकते हो कि यार आ, आपको एक एप्लीकेशन दे दी बना के, मोबाइल एप्लीकेशन, और उसमें ऑलरेडी पता है कि जीपीएस लोकेशन के बाद आपको बताना है कि भाई के I T college कहाँ है, के I T college के अंदर कैंटीन कहाँ पे है, उसमें एक ब्लॉक किधर है, उसमें लेफ़्ट साइड वाले सेक्शन में क्या होता है, लॉ की बिल्डिंग कहाँ पे है, राइट में सी एस सी ब्लॉक किधर है, उसमें ऑडिटोरियम किधर है, समझ में आ रहा है। तो ये चीज़ें आपने क्वेश्चन पहले से प्री फीड कर दिए हैं। So for that purpose you have written a code. Suppose u is equal to input suppose and बार बार लेने के लिए आपने एक छोटा सा बनाया कुछ, आप जो भी आप बोल रहे हो, जो भी क्वेश्चंस आपने बोला। अच्छा, इससे पहले आप कर देते हो यहाँ पे कुछ प्रिंट कर लेते हो, सपोज प्रिंट, आपको फील भी नहीं होगा और ये बिल्कुल छोटी सी बेवकूफ़ वाली एप्लीकेशन बन जाएगी। प्रिंट और welcome to our chat application, however it is not that properly, क्योंकि चैट के लिए तो उसको दिमाग होना ज़रूरी है और दिमाग डालने के लिए मशीन लर्निंग जाना ज़रूरी है, है ना। वॉइस इनपुट लेना चाहिए, फिलहाल हम लोग टेक्स्ट इनपुट दे रहे हैं। तो अगर u is equal to equal to hello बोलता है तो रिप्लाई क्या होना चाहिए? सपोज हमने रिप्लाई किया हाय एलिफ, अगर हम, हमारा यूज़र ने कुछ बोला हाई तो उसका रिवर्ट हो गया। प्रिंट ये बिल्कुल स्टैटिक है है ना? यही आंसर आने वाले हैं, वापस चेंज नहीं हो सकता। कभी आपने बोला हाय how are you तो आपको वो यही बोलेगा हेलो I am good है ना? एलिफ वो इंटरेक्टिवली आपको बार बार चेंज नहीं करेगा आप उसके answers Q is equal to elif sorry U is equal to how are you how are you यही बोलना है, यही लिखना है है ना? क्वेश्चन मार्क लगाना है, नहीं लगाना है, वो आप देख लो। अगर क्वेश्चन मार्क लगा दिया तो दिक्कत, और अगर आप चाहते हो दोनों चीज़ हो तो और और साथ में, या आप यहाँ लगा सकते हो और better this is this is good U is equal to good how are you with question mark तो क्वेश्चन मार्क लगाओ या मत लगाओ, ये आप पे डिपेंड करता है। अच्छा अगर आपको लगता है कि कोई, कोई इंसान ऐसे भी लिख सकता है और है ना और और लोगों ने ऐसे बैठ के रात दिन रात दिन बहुत सारे यूज़ केसेस पहले से प्री डिफाइंड बनाए हुए हैं। इसलिए आपको वो सीरी और गूगल असिस्टेंट के अंदर सब कुछ मिलता रहता है। एच एच how में एच एच कैपिटल होगा सपोज़ are you ऐसे कुछ लिखना चाहते हैं कोई, है ना? तो इन तीनों के लिखने पे रिज़ल्ट आएगा। I am very well thank you
Sir ये अ, कौन से वाले के लिए है ये?
क्या?
मतलब ये डॉक, डॉक्टर वाले के लिए?
नहीं नहीं, ये तो अभी जनरल बता रहा हूँ मैं। मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये कुछ जनरल कन्वर्सेशन चल रहा है सपोज़ जैसे गूगल असिस्टेंट का कन्वर्सेशन है, लेकिन स्टैटिक है, बिल्कुल।
अच्छा ओके।
हेलो बोला तो हाई रिप्लाई किया हाई बोला हेलो रिप्लाई किया how are you बोला तो I am fine thank you बोला, है ना? Maybe in reply you can write how are you है ना? तो ऐसी बहुत सारी if else if else बनाते चले गए आप सपोज़ है ना? तो मैं चाहता हूँ कि ये जो भी डेटा है, जो हम कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं, सुनना मेरी बात को, मैं ऐसे चाहता हूँ कि ये कॉन्वर्सेशन का आपको कम से कम पंद्रह पन फिफ्टीन मिनिमम कॉन्वर्सेशन के लिए जो हम लोग जनरली स्टार्टिंग कीवर्ड्स यूज़ करते हैं, आप कैसे हैं, क्या कहाँ से आए हैं, कहाँ रहते हैं, right, how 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 do you think about friends and do you study, ऐसे कुछ भी क्वेश्चंस है ना, fifteen general question basically question question answers के हम लोग एक एक छोटा सा ग्रुप प्रिपेयर कर लेते हैं। सपोज करो ये पंद्रह if conditions आ जाएँगी, ठीक है। बस मैं ये चाहता हूँ कि अगर मैंने एंटर किया या मैंने पूछा, एक और चीज़ पूछ लेता हूँ, आ, मैंने स्टार्टिंग में पूछ लिया what's your name, what is your name, आपने एंटर किया, मैंने एंटर किया सपोज सौरभ, तो इसने प्रिंट किया वेलकम स्पेस यू यानी Saurabh, how can I help you. ये थोड़ा सा और इंटरेक्टिव बनाने के लिए मैंने लिख दिया। आपको लग रहा होगा अभी कि क्या ये तो सब कुछ खुद लिख रहे हैं हम लोग, लेकिन जैसे ये एप्लीकेशन आपकी बनाई हुई दूसरे के पास पहुंचेगी ना, आप कोड मत दिखाओ उसको, उसको ये लगने वाला है कि this is something something unique you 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 prepared just in ten minutes, fifteen minutes. How is possible? ये एआई नहीं है ना, ऐसा मत सोचना। बट एआई की तरफ चलने के लिए थोड़ा सा प्री रिक्वेस्टीज़ है, ये जानना अपने लिए अच्छी बात रहेगी। तो day nine six program S I X Program है ना, एंटर।
It's seven o'clock.
अब मैंने इसको सेव किया और रन किया। व्हाट्स योर नेम, मैंने लिखा Saurabh, enter, welcome Saurabh, how can I help you, enter question, hello, hi, hi, hello, how are you. मैंने विदाउट क्वेश्चन मार्क यूज़ किया तब भी चलेगा, how are you with question mark use किया तब भी चलेगा, है ना। तो आ, मैं चाहता हूँ कि 15 कॉन्वर्सेशन या चैट बनाने के लिए आप लोग बेसिकली स्टेटमेंट यूज़ कर लोगे, if elif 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 वाले, ठीक है, जनरल क्वेश्चंस, ये कुछ क्वेश्चन प्रिपेयर कर लोगे। बिल्कुल जैसे मैं जैसे मैंने लिखा हुआ है, ये मैं आपको शेयर भी कर दूंगा सारे प्रोग्राम्स जो आज हम लोगों ने डिस्कस किए हैं। बस मैं ये चाहता हूँ कि जितना भी ये सब कुछ हमने कन्वर्सेशन किया, सौरभ ने किया है ना, अगर ये यूज़र सौरभ था तो जो भी यूज़र आ रहा है उसके नाम से एक फ़ाइल बनाओ डॉट टी एक्स टी, और जितना भी हमने कन्वर्सेशन किया, पहला क्वेश्चन था सपोज करो हेलो, या पहला क्वेश्चन हो सकता है हाय, कोई भी पहला क्वेश्चन हो सकता है, how are you direct बोल सकते हैं विदाउट हेलो और हाई के चक्कर में, ठीक है ना। तो जो पहला क्वेश्चन, जो भी पहला क्वेश्चन किया वो क्वेश्चन क्या था और किस टाइम पे किया था, इसका एक लॉग बनता रहे हर नई लाइन में। ये, ये प्रिपेयर कर सकते हैं क्या कोड? क्वेश्चन समझ में आया?
सर मतलब ऐसी कन्वर्सेशन को
बिल्कुल, मैंने एक डमी कन्वर्सेशन क्या किया इस सिस्टम के साथ में। मैं सपोज करो सिमरन आई, सिमरन ने अपना नाम बताया और कन्वर्सेशन करना स्टार्ट कर दिया, तो रैंडम क्वेश्चन पूछे, राइट। वो रैंडम क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन हो सकता है, थर्ड वाला क्वेश्चन हो, फिर उसके बाद सेवन्थ क्वेश्चन पूछा, फिर एट्थ क्वेश्चन पूछा, फिर इसके बाद सपोज करो एलिफ सामने से यूज़र ने बोला थैंक यू, आपने रिजल्ट दिया आपने आंसर किया print, you welcome. Maybe you can write here a long sentence जिसमें you, you will be greeting him to come, come once again and have a chat, right? मैं आपको और कुछ छोटा सा दो तीन सेंटेंस बता रहा हूँ। सपोज करो ये स्टेट, ये जो प्रोग्राम है अगली बार को फिर से सिमरन आए, जैसे व्हाट्सएप पे हम जाते हैं, सिमरन ने अपने फ्रेंड से बात करनी स्टार्ट की, तो ये पहचान जाए सिमरन, अच्छा मेरे पास तो एक रिकॉर्ड ऑलरेडी है सिमरन नाम का, और इसने फिर से पूछा कि आप वही सिमरन हो जो हम लोग लास्ट टाइम मिल, लास्ट टाइम बात कर चुके हैं, उस दिन हमने ये बातें की थी, है ना।
हाँ, ये।
आपने अगर बोला यस, then उसी जो नेक्स्ट कन्वर्सेशन है आपके उसी पुराने वाले रिकॉर्ड में वो स्टार्ट कर दे, तो ये होगा एक एआई सिस्टम, राइट। बट फिलहाल हमारा बिल्कुल स्टैटिक सिस्टम है। मैं ये चाहता हूँ कि जो फाइल हैंडलिंग हमने आज सीखी है, क्या उस फाइल हैंडलिंग को हम अप्लाई कर सकते हैं, हम अपना डेटा जो भी ये कॉन्वर्सेशन हमारा चल रहा है, क्या हम उस चीज़ को स्टोर कर सकते हैं एक टेक्स्ट फाइल के अंदर? चलेगा, एक रिकॉर्ड बन जाना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि जो भी हमने कमांड फाइल हैंडलिंग के अंदर देखी थी, ठीक है, ये सारी कमांड्स, ये सारी आप यूज़ करो। ये आप करंट फोल्डर, करंट फाइल, कौन से फोल्डर बनाना है, उसके अंदर फाइल कैसे बनानी है, कहाँ पे हो, ये सब कुछ यूज़ करो। टाइम भी यूज़ करना पड़ेगा आपको, टाइम डॉट सी टाइम हो सकता है वो, है ना। अब मैंने यहाँ लिखा है कि कहीं पे time dot C time, C time है ना, करंट टाइम आपको लिखने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मैंने आपको बोला है कि रिकॉर्ड पता होना चाहिए किस दिन किस टाइम पे बेसिकली आपने कौन सा क्वेश्चन पूछा था और कौन-कौन आया था, है ना। जो भी नाम आपने बताया हो उस नाम के dot T x T file से फोल्डर के अंदर सारी फाइलें सेव होनी चाहिए। दस बार आपने कॉन्वर्सेशन किया, नए नए नाम से किया, तो दस फाइलें बननी चाहिए उसके नाम से, और उन फाइलें के फाइलों के अंदर वो डेटा स्टोर होना चाहिए जो भी आपने बात की थी। चलेगा क्या? क्वेश्चन समझ में आ गया? आंसर तो ठीक है, आपको काम करना पड़ेगा।